दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel DK study point में। आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ का Chapter 5 जिसका नाम है indigo. दोस्तों, इस कहानी को लिखा है लुइस फिशर ने। इस कहानी में लुइस गांधी जी के बारे में बताते हैं। लुइस बताते हैं कि कैसे गांधी जी ने स्ट्रगल करके पूरे चंपारण ज़िले की मदद करी और यह चीज़ गांधी जी के लिए एक टर्निंग पॉइंट भी बन गया। इस चैप्टर की शुरुआत होती है दिसंबर 1960 में, जो लखनऊ में कांग्रेस का एक annual conference Gandhi ji attend कर रहे थे और वहीं पर उनसे मिलने एक गरीब किसान आता है। उस किसान का नाम राजकुमार शुक्ला था। वह बहुत गरीब और सीधा साधा व्यक्ति था। वह चंपारण रहता था। चंपारण एक बिहार में ज़िला है। राजकुमार गांधी जी को अपनी सारी बातें बताना चाहता था कि वह एक गरीब किसान है और उसके यहाँ अंग्रेज़ों का जुल्म बढ़ गया है, इसलिए वह लखनऊ में आके गांधी जी को अपने साथ ले जाना चाहता था, मगर वे लखनऊ में उनसे नहीं मिल पाता क्योंकि गांधी जी बहुत बिज़ी होते हैं और उनकी अगली सेमिनार कानपुर में होती है, इसलिए वह कानपुर में चले जाता है और राजकुमार शुक्ला भी गांधी जी के पीछे पीछे कानपुर चले जाता है, मगर वहाँ भी उनकी मुलाकात नहीं होती। इसके बाद गांधी जी अपने अहमदाबाद वाले आश्रम में चले जाते हैं और वहाँ उनकी पहली मुलाकात होती है। राजकुमार शुक्ला चाहता था कि गांधी जी उसके साथ चलें और उसके एक डेट मिल जाए और उस दिन वह साथ चले। गांधी जी बोल गांधी जी बोलते हैं कि अभी तो वह बहुत बिज़ी हैं, मगर वे उसे कोलकाता में मिलेंगे क्योंकि अगली सेमिनार कोलकाता में होने वाली थी। गांधी जी कोलकाता चले जाते हैं और राजकुमार भी उनके पीछे पीछे कोलकाता चले जाता है। सब काम हो जाने के बाद राजकुमार और गांधी जी दोनों चंपारण की ओर निकल जाते हैं। सबसे पहले राजकुमार शुक्ला गांधी जी को पटना लेके जाता है, जहां राजकुमार गांधी जी को राजेंद्र प्रसाद वकील के घर लेके जाता है। वहां से गांधी जी मुजफ्फरनगर जाने का सोचते हैं क्योंकि चंपारण में जाने से पहले सारी हकीकत को जान ले। तो मुजफ्फरनगर स्टेशन पर जेपी कैपलानी उनका बहुत अच्छे से स्वागत करते हैं। गांधी जी दो दिन मैकलानी के घर पर रुकते हैं जब तक यह खबर फैल जाती है कि गांधी जी आने वाले हैं, तो कुछ पीजेंट्स, शेयर क्रॉपर्स उन्हें वहां लेने पहुंचते हैं और बहुत सारे वकील भी उनसे मिलने आते हैं और वे गांधी जी को बताते हैं कि क्या सिचुएशन है। गांधी जी उन वकीलों को डांटते हैं क्योंकि वकील गरीब किसान से ज़्यादा फीस लेते थे उनका केस लड़ने के लिए। ज़्यादातर उपजाऊ ज़मीन अंग्रेज़ों के पास थी और वहाँ पर भारतीय किसान काम किया करते थे और भारतीय किसान को अपनी ज़मीन 15% पर indigo मतलब नील की खेती करना अनिवार्य था और जो भी फसल होती थी वह अंग्रेज़ों की होती थी। ये एक पुराना एग्रीमेंट था, मगर 1970 में जर्मनी ने एक नई टेक्नोलॉजी से सिंथेटिक indigo उगाने लगती है तो मार्केट में एक रेवोल्यूशन आ जाता है और ऑर्गेनिक के मुकाबले सिंथेटिक सस्ती भी थी। अंग्रेज़ सोचते हैं कि यह ऑर्गेनिक indigo हमारे ज़्यादा काम की नहीं है। अंग्रेज़ किसानों से नया एग्रीमेंट बनवाते हैं, कहते हैं कि आप अपनी ज़मीन वापस ले लीजिए, लेकिन इसके बदले में आपको मुआवजा देना पड़ेगा। किसान अंग्रेज़ों की बातों में आकर एग्रीमेंट पर साइन कर देते हैं और कुछ किसान तो उन्हें पैसे भी दे देते हैं। बाद में किसानों को पता चलता है कि उनके साथ धोखा हुआ है। वे चाहते थे कि उनके पैसे वापस मिल जाएं। Gandhi ji British association landlord के सेक्रेटरी से मिलते हैं, लेकिन वे गांधी जी की मदद नहीं करता और बोलता है कि यहाँ से चले जाइए, इसी में आपकी भलाई होगी। गांधी जी उसकी बात नहीं मानते और मोतीहारी के लिए आगे बढ़ जाते हैं। वहाँ पर भी उनका बहुत अच्छी तरीके से स्वागत होता है। गांधी जी के पास एक नोटिस आता है, उसमें लिखा होता है कि उन्हें चंपारण छोड़कर अभी जाना होगा, लेकिन गांधी जी इस ऑर्डर को नहीं मानते और वह रात को पूरी रिपोर्ट तार के ज़रिए वायसराय को भेज देते हैं। अगली सुबह गांधी जी को कोर्ट में पेश होना था, मगर जब भी बहुत बड़ा किसानों का झुंड आ जाता है और वह गांधी जी की सपोर्ट में नारे लगाने लगता है। अंग्रेज़ भीड़ को कंट्रोल नहीं कर पाते तो गांधी जी खुद भीड़ को कंट्रोल करते हैं। ब्रिटिश कोर्ट चाहती है यह मुकदमा यहीं ख़त्म हो, मगर गांधी जी को ऐसा नहीं होने देते और गांधी जी कोर्ट के जस्टिस से बोलते हैं कि वे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ ड्यूटीज़ में फंस गए हैं, तो वे नहीं चाहते कि लॉ ब्रेकर की तरह वह पब्लिश हो सोसाइटी के सामने, लेकिन उन्हें हज़ार किसानों की सुननी थी तो उन्हें न्याय दिलाने के लिए वे आगे बढ़ते हैं। बिहार से राजेंद्र प्रसाद और कुछ बड़े वकील गांधी जी से मिलने आते हैं, कहते हैं कि अगर आपको जेल हो जाए तो हम क्या कहेंगे। फिर वकील और राजेंद्र प्रसाद डिसाइड करते हैं कि वे भी गांधी जी के पीछे पीछे जेल जाएंगे। गांधी जी ये सुनने के बाद बोलते हैं the battle is won. Gandhi ji इसलिए ऐसा बोलते हैं क्योंकि उन्हें वकीलों पे डाउट था। वकील देखते हैं कि गांधी जी के साथ बहुत सारे किसान हैं और वो देश के लिए भी कुछ करना चाहते हैं, तो वकील उनके साथ हो जाते हैं। थोड़े दिनों बाद वहाँ के लेफ्टिनेंट गांधी जी पे चलाए गए केस को वापस ले लेते हैं और गांधी जी जी सिविल सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की यह पहली जीत थी। उसके बाद शेयर क्रॉपर्स के लिए जांच कमीशन की स्थापना होती है जो इनकी हालत का जायज़ा लेगी। गांधी जी चंपारण में सात महीने तक रहते हैं और कहते हैं कि ब्रिटिश लैंडलॉर्ड द्वारा गरीब किसानों के पैसे वापस दिए जाएं, एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट पैसा तो उन्हें वापसी किया जाना चाहिए। ब्रिटिश लैंडलॉर्ड बोलते हैं ज़मीन तो हमारी थी, हम आपको पच्चीस परसेंट देंगे बस। ये बात गांधी जी मान लेते हैं और गरीब किसानों को अपने पैसे वापसी मिल जाते हैं। बिहार में गांधी जी स्वास्थ्य और शिक्षा को ध्यान में रखते हुए छः प्राइमरी स्कूल खोलते हैं। वहाँ गांधी जी की वाइफ कस्तूरबा गांधी उन्हें शिक्षा देती है। ये गांधी जी की लाइफ का बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था, क्योंकि यहाँ से गांधी जी को रियलाइज़ हुआ कि हम भी ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने खड़े हो सकते हैं और इंडियंस में इतनी ताकत है कि वे ब्रिटिशर्स को चैलेंज कर सकते हैं। लोगों ने बोला था कि आप सी एफ एंड्रयूज़ का साथ भी ले सकते थे, मगर गांधी जी ने मना कर दिया क्योंकि वह ये लड़ाई खुद लड़ना चाहते थे और इस चीज़ से गांधी जी ने इंडियंस को आत्मनिर्भर का मैसेज भी दिया था। तो दोस्तों, ये चैप्टर यहीं ख़त्म होता है और अब मैं।